Hello traders, welcome to smart money teaching. और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Gold analysis के बारे में। तो गोल्ड में क्या हो सकता है आने वाले वीक में, इसके बारे में मैं आपको डिटेल में शेयर करूंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और अगर आप चैनल पे नए हैं so don't forget to subscribe. तो पहले हम हायर टाइम फ्रेम देखेंगे, तो let's go in weekly time frame. अगर वीकली टाइम फ्रेम का स्ट्रक्चर हम देखें तो हम ज़्यादा बैकवर्ड नहीं जाने वाले हैं, हम करंट का स्ट्रक्चर देखेंगे। सो यहाँ पे करंटली क्या मिला है ना, ऊपर की तरफ एक ये वाला हाई के ऊपर कैंडल क्लोज मिल रहा है, तो मार्केट अभी अप ट्रेंड ही लग रहा है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे गोल्ड में एक बहुत बड़ा यहाँ पे एक हाई ब्रेक हुआ था जो कि 2020 का था। ओके, इसको ब्रेक होने में नियरली यहाँ पे 2024 में ये ब्रेक हुआ है, राइट। तो इतना टाइम लगा इसको ब्रेक होने में, तो मार्केट अभी रिटेस्ट करने में टाइम लगाएगा। ओके, तो मार्केट अभी ऊपर ही जाने वाला है। वीकली टाइम फ्रेम में अभी सिंगल लेग मूव क्रिएट हो रहा है, तो हम उसी के हिसाब से लोअर टाइम फ्रेम में अपॉर्चुनिटीज देखेंगे। इसके हिसाब से अगर डेली में देखा जाए तो डेली का हम करंट का स्ट्रक्चर देखते हैं। सो डेली में क्या मिला है यहाँ पे देखिए, डेली टाइम फ्रेम के अंदर यहाँ पे अगर हम valid high valid low structure marking करें, मैं मेन हाई से स्टार्ट करती हूँ, दिस वन, ये वाला हाई है, इससे प्रीवियस पुल वे के ये वाला, तो इस हाई ने आईडीएम को ग्रैब किया। ओके, तो ये हाई वैलिड हाई बना, फिर यहाँ पे ये वाला लो बना, इट्स अनवैलिड लो क्योंकि इसने इस वैलिड हाई को ब्रेक किया है। उसके बाद अगर हम देखें करंट में तो ये हाई बना था, इस हाई ने अपने से प्रीवियस पुल बैक किसी भी आईडीएम को ग्रैब नहीं किया है, तो मतलब कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो भी ये पूरा मूव है सिंगल लेग मूव है, यहाँ पे और कोई अभी स्ट्रक्चर नहीं बना है, राइट। तो यहाँ पे ये वैलिड हाई ब्रेक हुआ था और मार्केट ने वापस से करंटली मेन हाई, अ, कुछ भी ब्रेक नहीं किए हैं, मार्केट सिंगल लेग मूव करे जा रहा है डेली टाइम फ्रेम में। तो डेली टाइम फ्रेम का भी कोई मेन रिटेस्ट स्टार्ट नहीं हुआ है, प्रीवियस पुल बैक ग्रैब नहीं हुआ है। ये वाला हाई बना था, इसने भी अपने से प्रीवियस कोई पुल बैक ग्रैब नहीं किया है, वैलिड पुल बैक की मैं बात कर रही हूँ। ओके, अभी करंट हाई ये वाला है, इसने भी अपने से प्रीवियस पुल बैक को ग्रैब नहीं किया है। सो सिंगल लेग मूव बन रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि मार्केट अभी वीकली डेली में रिटेस्ट नहीं करने वाला इजी से, अभी मार्केट सिंगल लेग मूव ही क्रिएट करेगा। ओके, तो हमें उसके हिसाब से अभी इंट्राडे अपॉर्चुनिटीज ही देखनी चाहिए। बेस्ड ऑन स्विंग अभी कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है क्योंकि अच्छे से रिटेस्ट हो ही नहीं रहा है हायर टाइम फ्रेम में, राइट। तो अगर हायर टाइम फ्रेम में सिंगल लेग मूव होंगे तो वन आवर टाइम फ्रेम में, लोअर टाइम फ्रेम में एक अप ट्रेंड क्रिएट होता रहेगा। ओके, तो हमें उसमें इंट्राडे के हिसाब से अपॉर्चुनिटीज मिल सकती है, but as a swing trader, as a positional trader जो लॉन्ग टर्म ट्रेडिंग करते हैं उनके लिए अभी कोई अपॉर्चुनिटी अवेलेबल नहीं है। ओके, क्योंकि अभी मार्केट यहाँ पे रीटेस्ट ही नहीं कर रहा है इन टाइम फ्रेम में। तो हम जो अभी मार्केट दिखा रहा है, जो भी मार्केट दे रहा है, उसी के हिसाब से करेंगे। सो करंटली मेरे हिसाब से इंट्राडे अपॉर्चुनिटीज ही बन रही है, स्विंग के हिसाब से भी कोई अपॉर्चुनिटीज नहीं बनी है क्योंकि रीटेस्ट ही नहीं हो रहे। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम वन आवर का करंट स्ट्रक्चर देखेंगे और उसके हिसाब से मार्किंग करेंगे। तो अभी हम वन आवर टाइम फ्रेम में देखते हैं। तो let's go in one hour time frame कि वहाँ पे क्या हो रहा है। So one hour time frame में अगर हम देखें, करंट का स्ट्रक्चर मैं मार्क करूंगी, ज़्यादा बैकवर्ड नहीं जाएंगे हम। सो, यहाँ पे मैं करंट के valid high valid low mark करूँ तो जैसे ये वाला हाई है, इट्स एन वैलिड हाई क्योंकि इसने अपने से प्रीवियस पुल बैक इसको ग्रैब किया है यहाँ पे आईडीएम को। ओके, फिर ये वाला लो बना, इट्स एन वैलिड लो क्योंकि इसने ऊपर जाकर के हमारे इस वैलिड हाई को ब्रेक किया है। फिर यहाँ पे ये लास्ट हाई बना है, इसके बीच में जो भी ये बन रहे हैं ये सब सिंगल लेग मूव है। ओके, यहाँ पे ये करंट हाई बना, इसने भी अपने से प्रीवियस पुल बैक, मैं यहाँ पे मेजर पुल बैक को ले रही हूँ, आईडीएम है उसको ग्रैब किया। ओके, तो ये बना वैलिड हाई। अभी ये वैलिड लो है, ये वैलिड हाई है वन आवर का, तो उसके हिसाब से अभी एरियाज मार्क करते हैं। तो हमारे आईडीएम से पहले होगा और एक वैलिड लो के पास में होगा। तो आईडीएम से पहले कौन सा ऑर्डर ब्लॉक बन रहा है, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये ऑर्डर ब्लॉक मिटिगेटेड है। ओके, यहाँ पे ऑलमोस्ट सारे ऑर्डर ब्लॉक मिटिगेटेड है। यहाँ पे ये इम्बैलेंसेस लेफ्ट है, तो मार्केट इस इम्बैलेंस के ही और लो तक रिटेस्ट कर सकता है। जब कोई ऑर्डर ब्लॉक नहीं होते तो वहाँ पे इम्बैलेंसेस ये जहाँ पे रिटेस्ट हो सकता है। ओके, तो मे बी हम यहाँ से मार्किंग कर सकते हैं कि मार्केट अगर पूरा इम्बैलेंस को मिटिगेट करता है तो यहाँ से लेकर के इस लो तक बीच में कहीं ना कहीं रिटेस्ट होगा। ओके, सो यहाँ तक रिटेस्ट हो सकता है। अभी मार्केट कर क्या रहा है देखते हैं। यहाँ पे मार्केट आया नीचे, ओके, आईडीएम को ग्रैब किया, यहाँ पे इस ऑर्डर फ्लो के आसपास रिटेस्ट हुआ है। ये जो पूरा का पूरा मूव आया है ना, यहाँ तक आसपास रिटेस्ट हुआ है। इस इम्बैलेंस को पूरा मिटिगेट नहीं किया है, थोड़ा सा यहाँ पे ये बड़ा जो इम्बैलेंस था इसको मिटिगेट किया, नीचे वाले इम्बैलेंस को पूरा मिटिगेट नहीं किया है और मार्केट बीच में से ही ऊपर जा रहा है। तो कभी-कभी मार्केट हमारे एरियाज में रिटेस्ट नहीं करता, ये आप पहले भी देख चुके होंगे। अगर आप एनालिसिस करते हो तो आपको पता होगा कि कभी-कभी रिटेस्ट नहीं होता है एरियाज में, and which is totally okay. हम हमेशा मार्केट को रिटेस्ट नहीं करवा सकते, कभी-कभी मार्केट करेगा, कभी-कभी मार्केट नहीं करेगा।
बट यहाँ पे अभी हम क्या कर सकते हैं, मार्केट अगर यहाँ रिटेस्ट नहीं कर रहा है और ऊपर जाने लग गया है तो हम कंफर्मेशन देख सकते हैं और कम रिस्क में अपॉर्चुनिटीज देख सकते हैं अगर मिल रही है तो। रिस्क हमें कम रखना है क्योंकि अभी भी मार्केट नीचे आ सकता है ऑफ कोर्स, राइट। यहाँ पे कोई भी ट्रेड हम लगा सकते हैं। The main point is risk management. अगर आपका रिस्क कम रहेगा तो आप आराम से कोई भी ट्रेड लगा पाओगे। यहाँ पे क्या हो रहा है ना, मार्केट ने आईडीएम ग्रैब किया है और मार्केट यहीं से ही लोअर टाइम फ्रेम में ऊपर की तरफ ब्रेक देना स्टार्ट कर दिया है। यहाँ पे मार्केट ऊपर जाना स्टार्ट कर दिया है। अगर हम पंद्रह मिनट में देखें तो यहाँ पे देखो क्या हुआ है, यहाँ पे ऊपर की तरफ एक माइनर C H O C H मिल रहा है हमको। तो हो सकता है कि मार्केट सीधा यहीं से ही ऊपर जाए, नीचे ना जाए, राइट। तो हम उसका बीच में से जो लोअर टाइम फ्रेम कंफर्मेशन मिल रही है उसको लेकर के रिस्क ले सकते हैं, रिस्क को कम करके। अगर आप बहुत ज़्यादा रिस्क लगा रहे हो, बहुत ज़्यादा हाई लॉट साइज लगा रहे हो तो ये ट्रेड नहीं लगानी है ऑफ कोर्स, क्योंकि यहाँ पे मार्केट अभी एरिया में नहीं है। हो सकता है कि स्टॉप लॉस हिट हो जाए और मार्केट एरिया के अंदर आए फिर वहां से जाए, ऐसा हो सकता है, राइट। तो यहाँ पे जैसे कि मैं बोलती हूँ कि जो रिस्क कम रखता है ना उसको डर नहीं लगता, right. Risk management is very important guys. अगर आप रिस्क को कम रख के ट्रेड लगा रहे हो, रिस्क को कम रखने से क्या मतलब है मेरा, ऐसा रिस्क लगाना जिससे आपको मेंटली इफेक्ट नहीं पड़ेगा और आपका जो कैपिटल है उस पर इफेक्ट नहीं होगा। मेंटली इफेक्ट से मतलब है कि आपको वो रिस्क एक्सेप्टेड है, अगर स्टॉप लॉस हिट हो जाता है तो आपको फर्क नहीं पड़ेगा, आप उसे नॉर्मली लोगे एज ए ट्रेडर कि ओके स्टॉप लॉस हिट हो गया, अभी दूसरी अपॉर्चुनिटी देखते हैं, आप उसको लेकर के सैड नहीं होगे, राइट। बट अगर आप इमोशनली अफेक्ट हो रहे हो उस रिस्क से तो मतलब वो रिस्क आपको नहीं लगाना है, राइट। इससे आपके मेंटल जो साइकोलॉजी होती है, ट्रेडिंग साइकोलॉजी, उस पर इफेक्ट पड़ता है। तो यहाँ पे हम कोई भी ट्रेड लगा सकते हैं, कोई भी ट्रेड काम कर सकती है, ओके। ऐसा नहीं होता कि यहाँ पे अगर हम बीच में ट्रेड लगाएंगे तो वो काम नहीं करेगी, हो सकता है कि काम कर जाए, राइट। तो यहाँ पे रिस्क कम रखना चाहिए क्योंकि हमें नहीं पता है कि वो ट्रेड एक्चुअली में भी काम करेगी या नहीं करेगी, चाहे आपके पास कितनी अच्छी कंफर्मेशन क्यों ना हो, कितनी अच्छी न्यूज़ क्यों ना आई हो, स्टिल वहाँ पे एक अनसर्टेनिटी होती है कि हाँ स्टॉप लॉस भी हिट हो सकता है। तो हमेशा रिस्कों को कम ही रख के ट्रेड लगानी चाहिए, राइट। तो इसी वे में मैं आपको ये चीज़ बता रही हूँ, ये एनालिसिस बता रही हूँ, ओके। सो करंटली यहाँ पे क्या हो रहा है ना, वन आवर का आईडीएम ग्रैब होने के बाद एरिया में रिटेस्ट नहीं हुआ है अच्छे से और मार्केट सीधा ऊपर की तरफ ब्रेक कर रहा है। अगर हम डिस्काउंट एंड प्रीमियम के हिसाब से भी देखें, अगर मैं यहाँ पे फिबोनाची यूज करूँ, वेट।
सो यहाँ पे हमारा देखो डिस्काउंट जोन में रिटेस्ट हो चुका है। ओके, तो मार्केट जा सकता है ऊपर। अभी मैंने आपको ये समझा रखा है प्रीवियस वीडियोस में कि डिस्काउंट, इक्विलिब्रियम, प्रीमियम क्या होते हैं, तो आप वो चेकआउट कर सकते हो। ओके, मार्केट जा सकता है ऊपर, तो हमें उसके हिसाब से देखनी है अपॉर्चुनिटी कम रिस्क में, राइट। तो पंद्रह मिनट में यहाँ पे क्या हो रहा है देखो, let me show you guys. यहाँ पे ऊपर की तरफ ये एक माइनर C H O C H मिल रहा है, अच्छे से कैंडल क्लोजिंग हुई है बहुत बड़ी। ओके, और यहाँ पे एक और चीज हुई है, जैसे कि यहाँ पे लिक्विडिटी क्रिएट हो रही थी, इसका मैनिपुलेशन हुआ है, फिर ये C H O C H मिला है। फिर यहाँ पे ये करंट हाई बना, इससे प्रीवियस पुल बैक ये बनेगा। सो ये एज ए इंड्यूसमेंट काम करेगा पंद्रह मिनट का। ओके, तो अभी एरिया कौन सा बनेगा यहाँ पे क्लियर, ये एक ऑर्डर ब्लॉक बन रहा है, राइट है यार। तो मे बी मार्केट इस ऑर्डर ब्लॉक से ऊपर की तरफ एक मूव दे सकता है। अभी आपको पता है आप एक शॉर्ट टर्म ट्रेड लगा रहे हो तो टारगेट भी उसी के हिसाब से सेट होना चाहिए। फिफ्टीन मिनट में आप ट्रेड लगा रहे हो, टारगेट आपको उसी के हिसाब से सेट करना होगा। Okay, maybe current high, जैसे कि यहाँ पे इम्बैलेंसेस है गाइस, तो इस इम्बैलेंसेस पे टारगेट सेट हो सकते हैं, इस हाई पे टारगेट सेट हो सकता है, ज़्यादा लंबा टारगेट सेट नहीं करना है। ओके, इस तरीके से अभी सिचुएशन बन रही है। मार्केट यहाँ पे इस एरिया पे रिटेस्ट करके एक शॉर्ट टर्म अपॉर्चुनिटी हमें दे सकता है। अभी मेक श्योर रिस्क कम हो। ओके, और दूसरी चीज़ ये हो सकती है मार्केट शायद नीचे आ जाए और हमारे वन आवर का जो वो पूरा इम्बैलेंस था उसे कंप्लीट करे, एरिया में अच्छे से रिटेस्ट करे एंड फिर ऊपर जाए, ये भी हो सकता है। दोनों चीज़ें हो सकती है, हमें देखना है मार्केट क्या करता है। ओके, करंट के हिसाब से तो ये अपॉर्चुनिटी बन रही है जो मैंने आपको शो करी। मे बी मार्केट ये कंप्लीट करे और देखते हैं क्या करता है मार्केट। हम पूरा हंड्रेड परसेंट प्रेडिक्शन नहीं कर सकते हैं। ओके, सो ये है एनालिसिस गोल्ड का from my side and I hope आपको क्लियर हुआ हो। अभी देखते हैं मार्केट क्या करता है और उसके हिसाब से हम डिसीजन लेंगे। Okay, and make sure risk को मैनेज करिए, ट्रेडिंग प्लान बनाइए, उसे फॉलो करिए, आधी से ज़्यादा प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएंगी। जो भी लोग हैं जो ऐसे बोलते हैं कि उनका एनालिसिस ठीक है बट स्टिल वो प्रॉफिटेबल नहीं है, मेन रीज़न यही हो सकता है कि आपका ट्रेडिंग प्लान नहीं है और मे बी होगा भी नहीं। तो make a trading plan, risk management plan and उसको फॉलो करिए, very very important in trading. Okay, तो चलिए this is the analysis of today. I hope समझ में आया हो। अभी हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आपको इस वीडियो से वैल्यू मिली है और अगर आपको लगता है कि इस वीडियो को शेयर करना चाहिए तो please share it with your trader friends. अभी हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So bye bye, have a blessed day and let's become one percent together.